दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दे दी जाती है। उसी के हम इस वीडियो में हम बात करेंगे LT GRADE शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। इसके अलावा अगर बात की जाए यूपी TGT TGT, इसके अलावा प्राथमिक भर्ती को लेकर एक एक करके सारी जानकारी हम देने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिले। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है LT GRADE शिक्षक भर्ती के बारे में। LT GRADE शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लिए कल देर रात को मैंने आपको एक वीडियो बनाया था और online Adda for study channel के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है वो आपको अगले दिन समाचार पत्रों में देखने के लिए मिल जाती हैं। कल ही मैंने आप सभी को विज्ञापन के बारे में यूपीपीएससी के माध्यम से मिली जानकारी के आधार पर जानकारी दी थी। अब वो समाचार पत्रों में भी आप सभी के सामने आना शुरू हो चुकी है। मतलब यह है कि जल्द ही नई LT GRADE शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी होने वाला है। कैसे जारी होगा हम आगे बात करते हैं, क्योंकि कल ही मैंने आप सभी को बताया था कि लगभग 9000 के आसपास पदों पर LT GRADE भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। योग्यता के विवाद के चलते भले ही भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो रहा है, लेकिन अगर सरकार का जवाब आ जाता है या फिर इसके अलावा कोर्ट की तरफ से फैसला हो जाता है तो आपकी भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है। उसी को लेकर आज की तारीख में एक पहला आप सभी को सबसे बड़ा जो सवाल था उसका जवाब मिल चुका है कि एक चरण में भर्ती व्यवस्था को खत्म कर दिया गया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से। अब ये सही है गलत वो तो आप कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि दो चरणों में होगी LT GRADE शिक्षक भर्ती। मतलब ये है कि पहले आपका प्री होगा, फिर आपका मेंस होगा और फिर आपको नौकरी मिलेगी। पिछली बार LT GRADE शिक्षक भर्ती सिर्फ एक भर्ती के माध्यम से करा दी गई थी, एक परीक्षा के माध्यम से, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार आप सभी को एक परीक्षा देनी पड़ेगी, फिर जो अभ्यर्थी उसमें पास होंगे उसमें से मेरिट बनेगी, फिर दोबारा से आपको परीक्षा देनी पड़ेगी, फिर जो अभ्यर्थी वहाँ पे पास होंगे तब आपको नौकरी मिलेगी। नीचे लिखा हुआ है कि राजकीय विद्यालयों में LT GRADE भर्ती में अब दो चरणों से परीक्षा देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि पीसीएस में होती है। मतलब पहले आप सभी की प्रारंभिक परीक्षा करवाई जाएगी, इसमें सफल अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। भर्ती परीक्षा में पारदर्शिता लाने के उद्देश्य से लोक सेवा आयोग के माध्यम से एक चरण में भर्ती व्यवस्था को खत्म करने का निर्णय लिया गया है। माध्यमिक शिक्षा विभाग के आयोग की अगर बात की जाए, सहायक अध्यापक के 5000 से अधिक पदों की सूचना मिल चुकी है। मैंने हमेशा आप सभी को कहा था कि LT GRADE भर्ती के अंदर 9000 के आसपास पद होंगे ही होंगे, अगर यहाँ से सही तरीके से अधियाचन मांगे जाते हैं तो। मैं आपको दिखाने भी वाला हूँ आगे। कुछ विषयों की अगर बात की जाए तो अर्हता स्पष्ट न होने के चलते भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा है। इससे पहले आयोग ने पहली बार 2018 के अंदर दस हज़ार आठ सौ अड़सठ पदों पर यहाँ से जो भर्ती का विज्ञापन है वो जारी किया था। उस समय पेपर लीक हो जाने के चलते अंजुलता कटियार को जेल भेज दिया गया था और काफ़ी ज़्यादा बवाल हुआ था। उस बवाल से बचने के लिए इस बार कहीं ना कहीं आप सभी की जो परीक्षा है वो दो परीक्षाओं के माध्यम से करवाई जाएगी। पहले आपको प्री देना पड़ेगा, फिर आपका मेंस होगा। उसी को लेकर नीचे आप सभी के सामने लिखा हुआ है कि अगर बात की जाए राजकीय विद्यालयों के अंदर लगभग 9000 से ज़्यादा पद खाली हैं। प्रदेश के 2332 राजकीय माध्यमिक विद्यालयों की जब बात आती है तो शिक्षकों के लगभग 9882, यहाँ से आप देख सकते हैं नौ पद खाली हैं। इन स्कूलों में प्रवक्ता की जब बात आती है तो 4700 बस सहायक अध्यापक की अगर बात की जाए तो 19,300 पद स्वीकृत हैं, जिसमें से प्रवक्ता के लगभग 2,717 पद खाली हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सहायक अध्यापक की जब बात आती है तो यहाँ पर लगभग 7,000 जो पद हैं वो खाली हैं और इन खाली पदों को जोड़ दिया जाए तो पदों की संख्या लगभग आप सभी के सामने 9,000 के प्लस हो जाती है और इन्हीं पदों को जोड़कर नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। तो LT GRADE पदों की अगर बात की जाए लगभग 9,000 पद बड़ी आसानी से बन जाएंगे, लेकिन सही तरीके से अधियाचन मांगे जाएँ तो। वर्तमान में पदों की संख्या लगातार बढ़ रही है। पहले आयोग ने कहा था कि हमारे पास 1200 पद हैं, फिर 3000 पद हो गए, फिर पदों की संख्या बढ़कर 5000 हो चुकी है। लेकिन आपको याद रखना होगा कि LT GRADE शिक्षक भर्ती इस बार काफ़ी ज़्यादा टफ देखने के लिए मिलेगी पिछले बार के मुकाबले। वजह आप जानते हैं कि LT GRADE भर्ती के अंदर इस बार आप सभी को एक बड़ी संख्या में आवेदन भी आएंगे, पदों की संख्या भी 10,000 या फिर 7,000 या 8,000 के समथिंग रहेगी। लेकिन यहाँ पे आपका जो चयन होगा वो दो परीक्षाओं के माध्यम से होगा। पहले आप प्री दीजिए, फिर आप मेंस दीजिए, फिर उसके बाद आपको नौकरी के दर्शन होंगे। और पिछली बार LT GRADE भर्ती का जब विज्ञापन आया था, 10,000 में से लगभग 5 से 6,000 सीटें वैसे ही खाली चली गई थी। तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से जो पैटर्न तैयार किया जाता है वो कितना डिफिकल्ट होता है। तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है यूपीटीईटी को लेकर एक आदेश जारी किया गया है कोर्ट की तरफ से। यूपीटीईटी के संबंध में कई ऐसे मामले लगे हुए न्यायालय के अंदर, जिसको लेकर बहुत सारे आदेश जारी होते रहते हैं। उसी को लेकर यूपीटीईटी मामले में जवाब मांगा गया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा अपर प्राइमरी में तीन विवादित प्रश्नों को लेकर दाखिल याचिका पर आयोग से जवाब मांगा है। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक वर्मा, सुगंधा व अन्य की याचिका पर अधिवक्ता अनुराग अग्राही को सुनकर यहां से दिया गया है। अगर बात की जाए युवा बेरोजगार मंच के माध्यम से इस आदेश की जानकारी देते हुए बताया गया कि सुगंधा व पांच अन्य की ओर से याचिका में तीन विवादित प्रश्नों को लेकर यहाँ से जो मामला है वो दाखिल किया गया था, जिसको लेकर हाईकोर्ट की तरफ से पीएनबी से जवाब मांगा गया है। अब पीएनबी जब जवाब देगी उसके बाद में कॉमन नंबर को लेकर यहाँ से फैसला आपको देखने के लिए मिलेगा यूपीटीईटी के अंदर। तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है टीजीटी को लेकर। आप जानते हैं कि टीजीटी भर्ती के अंदर बहुत सारे ऐसे विवाद लटके रहते हैं। आज से पहले जब टीजीटी की भर्तियां निकाली जाया करती थी तो उस समय पर इस प्रकार के सवाल देखने के लिए मिलते थे कि TGT PGT की भर्ती पंचवर्षीय योजना होती है, जो कि आज भी कहीं ना कहीं पुरानी भर्तियां लटकी हुई हैं, इस बात को बार बार चीख चीख के कहती हैं। कुछ ऐसा ही मामला है टीजीटी जीव विज्ञान 2011 का। उनका परिणाम आज तक लटका हुआ है। जीव विज्ञान विषय की परिणाम पहेली बन गया है। इस विज्ञापन के अन्य विषयों में तो भर्ती हो चुकी है, लेकिन जीव विज्ञान के विषय के परीक्षार्थी ओएमआर सीट में बंडल पानी भीग जाने के बाद से अभी तक इनका जो मूल्यांकन है वो नहीं किया जा सका है। इसके बाद यह मामला इतना पिछड़ गया कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सामने रिक्त पदों की संख्या को लेकर भी यहाँ से विवाद हो गया। पहले पदों की संख्या विज्ञापन के अनुसार तिरासी थे, इसी के अनुरूप परीक्षा करवाई गई थी। पुरानी भर्तियों की अगर बात की जाए पूरा करने के दौरान जीव विज्ञान विषय के भी अगर स्मरण आया तो चयन बोर्ड के दो सदस्यों की कमेटी बनाकर मामले की राय मांगी गई। और ऐसे में अब इसको लेकर जब कार्य शुरू हुआ तो समस्या ये आ रही है कि जो पदों की संख्या है वो यहाँ पे पूरी नहीं हो पा रही है। अब ऐसे में तिरासी पदों के लिए तो परीक्षा करवाई गई थी, लेकिन पद जो मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ तीस हैं। अब जो तिरपन पद है वो कहाँ से लेकर के आए और फिर उसके आधार पर इनको नियुक्तियाँ दी जाएँ, इसी का इंतजार है। अब जब ग्यारह साल बाद भर्ती पूरी होने वाली थी, उसी समय पर सरकार के सामने सवाल आ गया कि भाई पदों की संख्या को कहाँ से यहाँ से प्रकट किया जाए, क्योंकि पुरानी भर्तियों में जीव विज्ञान के पदों को भर दिया। अब धीरे धीरे वर्तमान में वैसे पद नहीं है। हाल ही में जब भर्ती का विज्ञापन आया है, अगर उसमें से पचास पद ले लिए तो वहाँ पदों की संख्या जीरो हो सकती है, खासकर महिलाओं के अंदर आप जानते हैं, है ना। तो ये होता है जब पुरानी लंबे समय तक लटकी रहती हैं भर्तियां और नई भर्तियों के लिए भी कहीं ना कहीं दिक्कतें बन जाती हैं। फिलहाल TGT PGT के अलावा अगर बात की जाए, प्राथमिक शिक्षक भर्ती न देने से सरकार को बड़ा झटका लगते हुए दिखाई दे रहे हैं। आमतौर पे ऐसा तो होता है कि शिक्षक भर्तियां नहीं आती तो सरकार को झटके लगते नहीं हैं, छात्रों को झटके लगते हैं, लेकिन बाद में अगर बात की जाए लंबे समय के बाद इससे सरकार को भी झटके लगने शुरू हो जाते हैं। मान लीजिए किसी कोर्स के थ्रू किसी को यहाँ से नौकरी बड़ी आसानी से मिल जाती है, फिर धीरे धीरे करके उस कोर्स के अंदर यहाँ से कहीं ना कहीं बदलाव किए जाते हैं, कुछ नए कोर्स ऐड ऑन कर दिए जाते हैं या फिर उससे संबंधित भर्तियाँ नहीं निकाली जाती हैं, तो वो कहीं ना कहीं सरकार के लिए नुकसानदायक भी हो जाता है। कुछ ऐसा ही मामला आपको डीएलएड के साथ देखने के लिए मिलता है। अगर बात की जाए एक समय में डीएलएड के अंदर आवेदन की संख्या भरपूर देखने के लिए मिला करती थी, आज की तारीख में आवेदन की संख्याओं के लिए लगातार यहाँ से कहीं ना कहीं जो तारीखें बढ़ाई जाती हैं जिससे कि लोग यहाँ पर और भी आवेदन कर सकें। असल में डीएलएड के अंदर आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या में एक बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली है। दो से ढाई लाख जो पद हैं पूरे के पूरे खाली चले जाते हैं। एडमिशन लेने वाले छात्रों की संख्या सिर्फ सैंतालीस हज़ार या फिर पचास हज़ार तक सीमित रहती है। इन अभ्यर्थियों के माध्यम से लगातार यहाँ पे कहीं ना कहीं सवाल किए जाते हैं कि जब नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है तो डीएलएड करने का फ़ायदा क्या है। वहीं दूसरी तरफ अपोजिशन में बात की जाए बीएड को लेकर, तो उससे बेनिफिट ये मिलता है कि बीएड के अंदर आपको कई अलग-अलग भर्तियों बैठने का मौका मिल जाता है। लेकिन डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी खासकर अगर बात की जाए तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अलावा किसी भी सरकारी नौकरी के लिए आवेदन नहीं कर पाते हैं। अगर उनके पास योग्यता है लेखपाल वगैरह की तो उसमें आवेदन करके भले वो नौकरी ले ले, लेकिन फिर भी उनकी जो नौकरी है वो शिक्षक के अनुरूप नहीं मिल पाती है। यही वजह है कि धीरे धीरे करके प्राथमिक शिक्षक भर्ती न देने से सरकार को यहाँ से एक बड़ा झटका तो लगा है। अब डीएलएड करने वाले छात्रों की संख्या में हर साल गिरावट होती है। सरकार भले ही यहाँ से आवेदन की तारीखें बढ़ाती है, लेकिन उसका परिणाम शून्य देखने के लिए मिलता है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए उनहत्तर हज़ार भर्ती, इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर भी कई प्रकार की फर्जी नियुक्तियां देखने के लिए मिली, जिनको लेकर अब यहां से खुलासे होने शुरू हो चुके हैं। और अगर इसी प्रकार खुलासे होते रहे तो आगामी समय के लिए खतरनाक साबित होंगे, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सरकार ने बहुत सारे दावे किए थे, पारदर्शिता हुई थी, हालांकि हम जानते कितनी हुई थी, पेपर आउट हुआ था और 6800 घोटाला सरकार ने स्वीकार किया है। इसके अलावा ये यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि फर्जी टीईटी प्रमाण पत्र लगाने वाली नौ शिक्षिकाओं को बर्खास्त कर दिया गया है। मामला संबंधित है प्रयागराज से, प्रतापगढ़ से, कि शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी का फर्जी प्रमाण पत्र लगाकर नौकरी कर रही नौ शिक्षिकाओं को बर्खास्त कर दिया गया है। इन शिक्षिकाओं के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। बेसिक शिक्षा विभाग ने यह कार्रवाई जांच में प्रमाण पत्र फर्जी पाए जाने के बाद की है। यह सभी शिक्षिका उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चयनित हुई थी। इनकी नियुक्ति 2020 में सहायक अध्यापक पद के लिए कर दी गई थी। अभिलेखों को लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं संदेह पाया गया। उसके बाद में जांच के बाद पता चला कि पूरे तरीके से फर्जी हैं। तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में, लगभग 917 पदों पर भर्ती का जो विज्ञापन है वो जल्द जारी होने वाला है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से नवनियुक्त सचिव दयानंद प्रसाद ने कहा कि बोर्ड की मंजूरी के बाद अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों के अंदर 917 पदों भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसके लिए उच्च शिक्षा निदेशालय से अधियाचन पहले ही मिल चुका है। यह बातें उन्हें पदभार संभालने के बाद अनौपचारिक बातचीत में बताई है। आयोग में अभी विज्ञापन संख्या 50 के तहत सैंतालीस विषयों के 202 पदों पर भर्ती चल रही है। आगामी समय में विज्ञापन इक्यावन आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, जहां पर पदों की संख्या 917 होगी और सैंतीस विषय देखने के लिए मिलेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब।